हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को इजी और सुंदर design बताऊंगी। ये हाफ स्वेटर और फुल स्वेटर में जेंट्स लेडीज़ में आप डाल सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने इसमें 20 फंदे डाले हैं और 20 फंदे डालने के बाद सबसे पहले हम इसको 5 फंदे सीधे बुनेंगे। 1, 2, 3, 4, 5 फंदे हमने सीधे बिने। उसके बाद हम धागा आगे करके इसको उल्टी सिलाई से लेंगे ऐसे। फिर इसको दो बार हम 1, 2 बार धागा घुमा के ऐसे बिनेंगे। 1, ये 2 बार, 3 बार, 4 बार और ये 5 बार। फिर हम धागा पीछे करेंगे, फिर 5 फंदे हम सीधे बिनेंगे। 1, 2, 3, 4 और ये 5। फिर धागा आगे करेंगे, फिर उल्टी सिलाई से लेंगे इसको। फिर एक फंदे में हम 2 बार घुमाएंगे धागा ऐसे करके। 1, ये 2, 1, 2, 5 बार हम 5 फंदे में बिनते रहेंगे ऐसे। फिर उल्टी सिलाई से हम जो फंदे यहाँ घुमाए थे उनको हम ऐसे निकालेंगे। 1, ये 2, 3, 4, 5। इनको बिनेंगे नहीं हम, इनको ऐसे निकाल देंगे। उसके बाद जो ये सिलाई है, ये भी फंदा है, उसको हम उल्टा बिनेंगे। 1, 2, 3, 4, 5। और जो फंदे हमने डबल किए थे उसको हम ऐसे निकाल देंगे। 1, 2, 3, 4 और ये 5। इनको हम बिनेंगे नहीं, ऐसे छोड़ देंगे। उसके बाद इसको, इस फंदे को हम जो ये वाला फंदा है इसको हम उल्टा बिनेंगे। 1, 2, 3, 4, 5। सीधी सिलाई से हम जो 5 फंदे हैं इनको हम सीधा बिनेंगे। 1, 2 3 4 5। अब ये देखिए जो ये 5 फंदे हमने डबल डबल करके धागा जो घुमाया था उसको हमने उल्टी सिलाई में प्लेन ऐसे निकाला था। उसके बाद हम क्या करेंगे, पांचों फंदों को ऐसे बीच से ले जाके ऐसे ऐसे करके ऐसे पीछे साइड से बुनेंगे, सीधे में बुनेंगे ऐसे करके, ये ऐसे, फिर धागा आगे किया, वहीं से ऐसे करके सीधे से बुन के इसको ऐसे किया, फिर एक बार और करेंगे ऐसे, ये देखिए ऐसे। अब ये 5 फंदे हो गए होंगे, 1 2 3 4 5। अब ये 5 फंदे हम सीधा बुनेंगे, 1 2 3 4 और 5। फिर जो फंदे हमने निकाल रखे थे उनको हम ऐसे करके, पीछे धागा रहेगा, ऐसे करके ये सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे करके फिर इसको और पीछे से ऐसे करके फिर सीधा बुनेंगे ऐसे, फिर और धागा आगे करके ये ऐसे बुनेंगे। अब उल्टी सिलाई हम ये प्लेन उल्टा बुनेंगे, ये पूरी बिना इस सिलाई जो है प्लेन उल्टी आ जाएगी। ये बहुत सुंदर लगती है ये design. मैं खुद अपने हस्बैंड के लिए स्वेटर बना रही हूँ कि आप फुल स्वेटर में, हाफ स्वेटर में, लेडीज़ और जेंट्स में स्वेटर में आप डाल सकते हैं। ये पूरी प्लेन आ जाएगी, ये प्लेन पूरा उल्टा। उसके बाद सीधी सिलाई से ये हम इसमें अब जो ये प्लेन सीधे थे उसमें अब ये वाला design इसमें आएगा। ऐसे उल्टी साइड से लेंगे इसको, इसको हम ऐसे डबल करेंगे 2 बार, 1 2 3 4 5। फिर धागा पीछे करके फिर ये जो 5 फंदे हम इनको सीधा बुनेंगे, 1 2 3 4 और ये 5। फिर धागा आगे करके फिर ये जो 5 फंदे हैं इसको हम उल्टा बुनेंगे ऐसे करके, फिर इसको 2 बार डालेंगे इस फंदा धागा, ये 2 बार ऐसे ऐसे, 5 फंदों में हम ऐसे करते जाएंगे।
फिर धागा पीछे करके ये 5 फंदे सीधे, ये ऐसे। फिर उल्टी सिलाई से जो प्लेन यहाँ सीधे थे उल्टा बिना था, हम उसको यहाँ पर प्लेन उल्टा बिनेंगे, ये 5 फंदे। और जो डबल किए थे फंदे उनको हम ऐसे निकाल देंगे, बिना बिने ही निकाल देंगे, ये 5 फंदे ऐसे निकाल देंगे। उसके बाद हम इसको ऐसे बिनेंगे, ऐसे, ये 5 फंदे सीधे उल्टे आ जाएंगे। फिर जो डबल किए थे धागे हम इनको प्लेन उल्टा ऐसे निकाल देंगे। फिर वही सीधे साइड से ऐसे बीच से फंदे डाल के ये 5 फंदे ऐसे पीछे से ऐसे डाल के ऐसे, फिर धागा आगे किया ऐसे, फिर धागा आगे किया ऐसे, ये 5 फंदे हो गए। उसके बाद इसको हम प्लेन सीधा बिनेंगे, 5 फंदे, फिर ये बीच से डालेंगे ऐसे, ये 5 फंदों को ऐसे, फिर पीछे साइड से बिनेंगे हम इसको ऐसे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर एक बार और धागा आगे करके जिससे कि 5 फंदे ये हो जाए ऐसे, फिर 5 फंदे सीधे। ये देखिए इस सुंदर सा design निकल आया। ये आप फुल स्वेटर में, हाफ स्वेटर में, आप जेंट्स और लेडीज स्वेटर में डाल सकते हैं। So thank you.